एक तरफ जहाँ भारत में हुए चुनाव का दुनिया भर में आकलन हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ भारत की इकोनॉमी के लिए ये बेहतरीन खबर बताई जा रही है। तो इन सब के बीच में अचानक से रूस की कंपनी पर एक दशमलव आठ बिलियन डॉलर का केस क्यों ठोक दिया है भारत ने? जानेंगे, बहुत बड़ा उलटफेर हुआ है। एक तरफ रूस जीत रहा है और दूसरी तरफ केस की बात हो रही है। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त धमाल मचा है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। कहते हैं ना, हो यह वही जो राम रची राखा, कुछ वैसा ही इस वक्त चल रहा है। भारतीय जनता पार्टी की भगवा सुनामी रविवार को हिंदी पट्टी में ही बही, ठीक वैसे ही इंटरनेशनल मीडिया में भी पीएम मोदी की इस विशाल काय चुनावी जीत को लेकर अलग-अलग आर्टिकल लिखे जाने लगे। मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ में बीजेपी की धमाकेदार जीत तो वर्ल्ड मीडिया 2024 से संसदीय चुनाव से पहले पीएम मोदी के लिए एक सेमीफाइनल की तरह देख रहा है। वर्ल्ड मीडिया के कई रिपोर्ट्स में कहा गया कि 2024 चुनाव से पहले तीन राज्यों में पीएम मोदी के नेतृत्व में मिली बीजेपी की जीत को 2024 के संसदीय चुनाव से पहले एक संकेत के तौर पर देखा जाए और भारत की जनता के मूड को समझा जाए। अब प्रधानमंत्री मोदी के तीसरे कार्यकाल में आने की संभावना भी काफी प्रबल हो गई है। न्यूयॉर्क टाइम्स के अनुसार मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान में जीत के साथ भारतीय जनता पार्टी ने आम चुनावों से पहले एक प्रमुख क्षेत्र में अपना प्रभुत्व बढ़ा लिया है। एनवाईटी की रिपोर्ट के अनुसार नतीजे मुख्य विपक्षी दल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की घटती किस्मत के लिए एक और झटका है। रिपोर्ट में एक राजनीतिक विशेषज्ञ आरती जेराथ का हवाला देते हुए कहा कि ये 2024 में बीजेपी के लिए बड़ा फायदा है। एनवाईटी की रिपोर्ट में राम मंदिर का जिक्र करते हुए कहा कि पीएम मोदी के पास अपने समर्थन के आधार को मजबूत करने के लिए पहले से ही एक बड़ी योजना है। अब जनवरी महीने में उत्तरी राज्य उत्तर प्रदेश के अयोध्या में एक विशाल हिंदू मंदिर का उद्घाटन किया जाएगा। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट में कहा गया कि खुद को विकास के साथ साथ हिंदू हितों के महत्वाकांक्षी चैंपियन के रूप में पेश करने वाले मिस्टर मोदी देश भर के मतदाताओं के बीच एक मजबूत आकर्षण है। उनकी सरकार ने शीर्ष भारी और आसमान भारतीय अर्थव्यवस्था के संसाधनों का उपयोग अच्छी तरह से लक्षित कल्याणकारी योजनाओं के लिए किया है। वैसा ही कुछ ब्लूमबर्ग की तरफ से लिखा गया है और कहा गया है कि राहुल गांधी के नेतृत्व में कांग्रेस पार्टी ने बेरोजगारी और जातिगत भेदभाव जैसे मुद्दों को इस उम्मीद से उजागर करने की कोशिश की थी कि ये कुछ महीने में ऐसे मुद्दे राष्ट्रीय स्तर पर गूंजेंगे। ग्लोबल डाटा टीएस लोम्बार्ड के मुख्य भारत अर्थशास्त्री सुमिता देवेश्वर ने कहा है कि प्रधानमंत्री मोदी असाधारण रूप से लोकप्रिय बने हुए हैं। उन्होंने कहा कि राज्य के चुनावों से पता चलता है कि देश का मूड उन्हें तीसरी बार लगातार सत्ता में वापस लाने का है। ब्लूमबर्ग के हवाले से कहा गया कि बीजेपी के कमज़ोर प्रदर्शन ने विपक्ष को कुछ गति प्रदान की, लेकिन नतीजे अब संकेत दे रहे हैं कि मोदी की सत्ता में आना निश्चित है। समाचार एजेंसी राइटर्स ने कहा कि एक दशक तक सत्ता में रहने के बाद मोदी व्यापक रूप से लोकप्रिय बने हुए हैं और सर्वेक्षणों से पता चलता है कि अगले साल फिर से जीतेंगे। हालाँकि कांग्रेस के नेतृत्व वाला 28 दलीय विपक्षी गठबंधन भाजपा से संयुक्त रूप से लड़ने एक साथ आया है, जिससे एक नई चुनौती सामने आई है। लेकिन आंतरिक प्रतिद्वंद्विता के कारण ये गठबंधन राज्य चुनावों में शामिल नहीं हुआ है। ये भाजपा और कांग्रेस के बीच सीधा मुकाबला था। एक अन्य विदेशी समाचार एजेंसी एफपी ने बताया कि तीन राज्यों में जीत ने भाजपा मोदी को और बढ़ावा दिया है। अगले साल लगातार तीसरा कार्यकाल जीतने के लिए पहले से ही पसंदीदा है। वैसे आपको बता दें, किसी भी देश की इकोनॉमी के लिए ये बेहद महत्वपूर्ण होता है कि उस देश में एक स्टेबल सरकार हो, एक स्थिर सरकार हो। जब कहीं पर भी स्थिर सरकार नहीं होती है तो स्थितियाँ बहुत बुरी हो जाती हैं, विदेशी निवेशक भी वहाँ से भागने लगते हैं। पर भारत के साथ अच्छी बात यह है कि कम से कम ये साफ-साफ दिख रहा है कि सरकार निश्चित है, अब नेता कोई भी रहे। खैर, जहाँ एक तरफ ये सारा सीन बन रहा है तो वहीं दूसरी तरफ भारत को आखिर क्यों गुस्सा आया, भारत ने क्यों रूस की कंपनी पर केस ठोंक दिया है, जानेंगे क्या है मामला। पहले तो आप ये जान लीजिए, भारत और रूस की दोस्ती में कोई कमी शमी नहीं आई है। इसका सबसे बड़ा उदाहरण है स्क्रीन पर एक आर्टिकल। भारत और रूस आपस में सहयोग कर सकते हैं छोटे-छोटे फ्लोटिंग रिएक्टर्स बनाने के लिए, ये रुस्तम का दावा है। अब ये फ्लोटिंग रिएक्टर होते क्या हैं, तो ऐसे रिएक्टर जिनको एक जगह से दूसरा जगह ले जाया लाया जा सके। रूस इस तरह के फ्लोटिंग रिएक्टर्स बनाने में महारत हासिल रखता है और रूस ने इस तरह के कई सारे काम भी किए हैं जो खास तौर पर इस्तेमाल होते हैं तो आर्कटिक इलाकों में इस्तेमाल होते हैं। भारत के साथ मिलकर सिर्फ एक सेक्टर ही नहीं, बाकी कई सेक्टर में काम चल रहा है। फर्स्ट पोस्ट की इस रिपोर्ट को देखिए, भारत रूस से नवंबर महीने में बहुत ज़्यादा तेल खरीद रहा है और ये तेल की खरीद बढ़ ही रही है। हालाँकि पिछले महीने थोड़ा घट गया था, पर चूँकि अभी यूरोप में डिमांड है तो यूरोप की डिमांड को पूरा करने के लिए भारत रूस से भी तेल खरीद रहा है, इराक से भी तेल खरीद रहा है। पर इन सब के बीच में ना भारत को एलएनजी की जरूरत है। 2024 तक भारत में दो चीज़ों की मांग बहुत तेजी से बढ़ने वाली है, एक तो एलएनजी की और दूसरा है फर्टिलाइजर की। इन दोनों का ही मांग बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। 2024 के लिए कहा जा रहा है कि जिस तरीके से भारत के औद्योगिक क्षेत्रों में बदलाव आ रहा है। माना जाता है कि 10 प्रतिशत तक ज़्यादा ज़रूरत होगी भारत को। और ये कौन कह रहा है? ये कह रहा है एस एम पी ग्लोबल। इसका कहना है कि भारत को 10 प्रतिशत और ज़्यादा होगी। भारत ने लंबे समय का सोचकर कुछ प्लान किया था और प्लान इसलिए किया था क्योंकि रूस दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा एलएनजी प्रोड्यूस करने वाला देश बनने जा रहा है। पहले से भी रूस की कंपनी गैजप्रोम अच्छा खासा एलएनजी का उत्पादन करती थी। आपको बता दें, अमेरिका, कतर, रूस और अमेरिका, कतर, रूस में देखा जा रहा है कि ये अपना उत्पादन बढ़ा रहे हैं, जबकि ऑस्ट्रेलिया में ये देखा जा रहा है कि एलएनजी के उत्पादन में घटोतरी हो रही है। पर भारत के लिए सबसे बड़ी मुश्किल हो गई है ना, भारत एलएनजी ले किससे। बड़ा दूर का सोचते हुए भारत ने एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था और वो कॉन्ट्रैक्ट का साइन किया गया था भारत के गेल कंपनी और रूस के गैजप्रोम के साथ। लेकिन ये जो गैजप्रोम की यूनिट थी, ये यूनिट एक जर्मन कंपनी से मिलकर बनी थी। German company S E F E marketing and trading Singapore private limited. अब ये दोनों कंपनी गैजप्रोम और सेफी ने मिलकर एक गठबंधन बनाया था और उस गठबंधन से भारत ने एक एग्रीमेंट साइन किया था और ये एग्रीमेंट था 25 सालों के लिए। कहा गया कि 25 सालों तक, लगभग 20 सालों तक ये कॉन्ट्रैक्ट साइन किया गया 20 साल के लिए 2012 में। और इस कॉन्ट्रैक्ट में ये कहा गया कि 20 साल तक 2.85 मिलियन टन हर साल नेचुरल गैस दिया जाएगा गैसप्रोम के द्वारा भारत को। अब हुआ क्या है कि ये जो डील साइन किया गया, जो प्रतिबंध लगे, तो जर्मनी ने हाथ पीछे खींच लिया। ये यूनिट अब गैस नहीं दे पा रहा है, जिसकी वजह से भारत यहाँ पर सेफी के ऊपर केस कर चुका है कि हमें हमारा गैस दो। ये तो एक जॉइंट वेंचर था जिसके तहत डील हुई थी, तुमने ऐसा फैसला क्यों लिया? हमने 20 साल के लिए तुमसे कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था। अब देखना होगा इस मामले में क्या रिजल्ट आता है। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।